हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि how to remove encrypted Excel password. Excel के password को कैसे हटाया जाता है इसको यहाँ पे सीखेंगे। तो पहले हम यहाँ पे password लगाएंगे। ये हमारी excel की फ़ाइल है, यहाँ पे इसको ओपन करते हैं। ये excel की फ़ाइल ओपन की तो यहाँ पे ये password नहीं मांग रहा है। अब हम यहाँ पे password लगाएंगे तो इसके लिए फाइल टैब पे जाएंगे, इसके बाद इन्फो पे जाएंगे। इन्फो पे जाने के बाद यहाँ पे ये प्रोटेक्ट वर्कबुक ये दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इनक्रिप्ट विद password यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे password लगाने के लिए यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम password लगाएंगे, जैसे यहाँ पे कुछ भी password लिखा वन टू थ्री, ये password हमने लगाया, ओके पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे री इंटर password, ये हम री इंटर करेंगे, वन टू थ्री ये लिखा। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे सेव करने के लिए पूछेगा, यहाँ पे सेव करेंगे, इसको सेव किया। सेव करने के बाद अब जब हम यहाँ पे इस excel की फ़ाइल को ओपन करेंगे तो ये password पूछेगा। ये देखो यहाँ पे इसको ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये password पूछ रहा है। अगर हम password भरेंगे तभी ये फ़ाइल ओपन होगी, अगर हम यहाँ पे password नहीं भरेंगे तो ये फ़ाइल ओपन नहीं होगी। ये देखो हम यहाँ पे password भरते हैं वन टू थ्री, ये password भरा, ओके पे क्लिक किया। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये शीट यहाँ पे ओपन हो गई है। इसके बाद अगर ये password हम हटाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे इन्फो पे क्लिक करेंगे। इन्फो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोटेक्ट वर्कबुक यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इनक्रिप्ट विद password यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ये जो password हमने लगाया हुआ है इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये देखो डिलीट किया, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर इसको सेव करेंगे। ये देखो सेव किया। सेव करने के बाद अब जब हम इस excel की फ़ाइल को ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये password नहीं पूछेगा, यहाँ से password हट गया है। ये देखो इस excel की फ़ाइल को ओपन करते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे excel की शीट यहाँ पे ओपन हो गई है। तो इस तरह से हम यहाँ पे password को हटा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि how to remove encrypted Excel password. अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।